नमस्कार। सारे सफल लोगों का इतिहास पढ़ लेना आप। इस दुनिया में जितने भी सफल व्यक्ति हुए हैं ना, उनका इतिहास एक बार आप जरूर पढ़ना, उनकी जीवनी एक बार आप जरूर पढ़ना। जितने भी सफल लोग हुए हैं ना, सबने एक बात कॉमन कही है। एक भी सफल व्यक्ति ने यह बात नहीं कही। सब सफल व्यक्ति हुए ना, सबने एक बात तो अपने जीवन की कॉमन कही है। और पता है वो क्या कही? मेहनत करना। हर सफल व्यक्ति ने यही बात कही कि मेहनत करना, जीवन में आगे बढ़ना हो तो मेहनत करना मत छोड़ना। जब हर सफल व्यक्ति ने मेहनत करने की बात कही है तो फिर आप क्यों शॉर्टकट अपनाते हो? तो फिर आप क्यों किस्मत पर निर्भर रहते हो? तो फिर क्यों आप सफलता प्राप्त करने के लिए तरह-तरह के हथकंडे अपनाते हो? आप भी मेहनत क्यों नहीं करते हो? जब सारे सफल व्यक्ति कहते हैं कि मेहनत करो मेहनत करो, तो आप तरह-तरह के दूसरी चीजों में क्यों जाते हो, शॉर्टकट क्यों अपनाते हो? या तो वो सारे सफल व्यक्ति पागल हैं या फिर आप पागल हो। सफल व्यक्ति तो पागल हो नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो तो अपने जीवन में सफल हो गए हैं मेहनत करके। पागल हो तो आप हो, शॉर्टकट अपनाते हो, किस्मत पर निर्भर रहते हो और तरह-तरह के हथकंडे अपनाते हो सफल होने के लिए। जीवन में एक बात ध्यान रखना, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। आप चाहे किसी भी सफल व्यक्ति को देख लो, Sachin Tendulkar, Elon Musk, Jeff Bezos, Abdul Kalam, Ratan Tata, Mukesh Ambani, ये सभी लोग, इनकी सभी की जीवनी आप पढ़ना, इन्होंने एक बात कॉमन कही है कि अगर आपको जीवन में आगे बढ़ना है, अगर आपको जीवन में कुछ करना है, तो आपको जी तोड़ मेहनत करनी होगी। आपको मेहनत के अलावा आपके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। जब सारे व्यक्ति, सारे महान लोग जब मेहनत के बारे में कहते हैं तो फिर आप मेहनत से क्यों भागते हो? फिर आप मेहनत करने से क्यों डरते हो? बिना मेहनत के आज जीवन में कुछ नहीं पाया जा सकता। आपको मेहनत तो करनी होगी। एलन मस्क कहते हैं कि अगर आपके सामने वाला 10 घंटे मेहनत कर रहा है तो अगर आपको उससे आगे बढ़ना है ना, तो आपको उससे 3 घंटे, आपको उससे ज़्यादा घंटे मेहनत करनी होगी, तभी आप उससे आगे निकल पाओगे। वो भी 10 घंटे मेहनत कर रहा है सफल पा-, सफलता पाने के लिए, और आप भी 10 घंटे मेहनत कर रहे हैं, तो फिर आप उससे आगे कैसे निकलोगे?
अगर आपको उससे आगे निकलना है तो रात दिन एक करना पड़ेगा सफलता के लिए। सफल होने के लिए उससे ज़्यादा मेहनत करनी होगी आपको। एलन मस्क कहते हैं कि मेरी सफलता का यही राज है। अगर मेरा कंपटीटर अगर 15 घंटे मेहनत कर रहा है तो मैं 18 घंटे मेहनत करूंगा उससे आगे निकलने के लिए। यही मेरी सफलता का राज है। तो फिर आप, आप क्या करते हो? आप किस्मत पर निर्भर, अरे यार मैं क्या करूं यार, मेरी तो किस्मत ही खराब है। आप क्या करते हो? आप शॉर्टकट अपनाते हो, मेहनत नहीं करते हो, आप तरह तरह के ये करते हो, अरे यार मैं वो कर लेता हूँ। आप क्या चाहते हो? आप तो रातों रात सफलता चाहते हो। जितने भी सफल लोग हुए तो क्या रातों रात सफल हुए हैं? उनको भी पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल लगे आज इस पोजीशन पर पहुंचने में। और आप छह महीने में, आठ महीने में, साल भर में, दो साल में, नहीं मैं भी उनकी पोजीशन पर पहुंचना चाहता हूं। आज वो जिस जगह पे, मैं भी उस जगह पर पहुंचना चाहता हूं। What are you doing? आप क्या कर रहे हो? वो जिस जगह पहुंचे हैं ना, उन्होंने हजारों मुश्किलें तय की, कितनी सारी मेहनत की, तरह तरह की विफलताएं उन्होंने पाई, तब जाके आज वो उस पोजीशन पर पहुंचे हैं। और आप रातों रात उस पोजीशन पर पहुंच-, पहुंचना चाहते हो? It can't be possible. आपको भी मेहनत करनी होगी, आपको भी हजारों असफलताओं का सामना करना होगा, आपको भी तरह तरह की विपत्ताओं का सामना करना होगा, आपको तरह तरह की मुश्किलों का सामना करना होगा, तभी जाके आप भी उस टॉप पोजीशन पर पहुंच पाओगे। इसलिए जीवन में ध्यान रखना कि मेहनत करना कभी मत छोड़ना। सारे सफल लोगों ने एक ही बात कही कि अगर आपको सफल होना है ना तो मेहनत करनी होगी।